हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आप ही के यूट्यूब चैनल Study time में। तो दोस्तों, पुलिस कांस्टेबल की एक बम्पर रिक्रूटमेंट निकली है। इसमें क्वालिफिकेशन जो रहने वाली है वो ट्वेल्थ पास रहने वाली है दोस्तों, और साढ़े सत्रह सौ के करीब वैकेंसीज हैं, वन सेवन फोर सिक्स वैकेंसीज हैं। तो क्या रहने वाला है पूरा का पूरा प्रोसीजर, कैसे आप अप्लाई करेंगे, तो ये सब चीज़ें हम जानेंगे इस वीडियो में डिटेल में। तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। डिस्क्रिप्शन में दोस्तों आपको हमारे सोशल मीडिया लिंक्स मिल जाएंगे, उनको ज़रूर से ज्वाइन कीजिएगा। तो बिना आपका वक्त गवाए हुए चलिए जल्दी से वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों इंपॉर्टेंट डेट्स की अगर हम बात करें तो ऑनलाइन अप्लाई करने की जो स्टार्टिंग डेट है और फीस पेमेंट की वो है पंद्रह फरवरी दो हज़ार तेईस से सुबह सात बजे से, और जो लास्ट डेट है ऑनलाइन अप्लाई करने की और फीस पेमेंट की वो है आठ मार्च आठ मार्च दो हज़ार तेईस रात को ग्यारह बज के पचपन मिनट तक। एज लिमिट की अगर बात करें तो मिनिमम एज लिमिट आपकी अठारह साल है, मैक्सिमम एज लिमिट जो है अट्ठाईस साल है। एज रिलैक्सेशन जो है वो एज पर गवर्नमेंट रूल्स रहेंगी। क्वालिफिकेशन दोस्तों यहाँ पे क्लियरली लिखा है टेन प्लस टू चाहिए। नेक्स्ट अगर हम बात करें, अगर कोई एक्स सर्विसमैन इसके लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो उनकी जो मिनिमम क्वालिफिकेशन है वो matriculation that is tenth pass होनी चाहिए। ठीक है, यहाँ पे अगर बात करें जो मेल कैंडिडेट्स हैं उनकी हाइट की फाइव फीट सेवन इंचेस और फीमेल कैंडिडेट्स की फाइव फीट दो इंचेस होनी चाहिए। डिस्ट्रिक्ट पुलिस कैडर की पोस्टें हैं ये। डिटेल नोटिफिकेशन पे आपको लेके चलता हूँ मैं अभी। तो दोस्तों ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन लेके आया हूँ मैं आपके साथ। नेशनैलिटी इसमें कोई भी इंडियन सिटीज़न जो है इसके लिए अप्लाई कर सकता है। एज की बात करें मिनिमम एज अठारह साल, मैक्सिमम एज अट्ठाईस साल। Age relaxation as per government rules रहेंगी। एजुकेशन क्वालिफिकेशन टेंथ प्लस टू चाहिए, ये मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया। फिजिकल स्टैंडर्ड्स भी आपको बता दिए थे। सिलेक्शन प्रोसीजर में सबसे पहले दोस्तों आपका क्या होगा, एक कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, उसके बाद जो पीएमटी फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट होंगे। स्टेज थ्री में आपके क्या होगा, जो डॉक्यूमेंट्स की स्क्रूटनी होगी। यहाँ पे देखिए जो स्टेज वन में कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा उसमें पेपर वन पेपर टू होगा। यहाँ पे उनकी जो ड्यूरेशन है और जो सिलेबस है वो सारा डिटेल में दिया हुआ है। दो घंटे का पेपर होगा। मैक्सिमम मार्क्स जो हंड्रेड मार्क्स होंगे, general awareness, quantitative aptitude and numerical skills, mental ability and logical reasoning, English language skills, Punjabi language skills, ये सारी चीज़ें आएंगी। तो दोस्तों ये इंपॉर्टेंट चीज़ें थी जो मैंने आपके साथ डिस्कस की। ये जो रिक्रूटमेंट है दोस्तों ये पंजाब पुलिस की तरफ से आई है for the recruitment of police constables. ठीक है, ऑल ओवर इंडिया से लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं। देखा जाए तो j&k से पंजाब ज़्यादा दूर नहीं है, तो हम लोग भी चाहें तो ज़रूर से अप्लाई करें। यहाँ पे दोस्तों जो क्वालिफिकेशन है वो मैं आपको उससे पहले एक चीज़ बता दूँ। यहाँ पे जो बाइफर्केशन दी हुई है जनरल कैटेगरी के वालों के लिए जो पोस्टें हैं, वुमेंस के लिए अलग से देखिए यहाँ पे रिजर्व की गई हैं पोस्टें दो सौ दस और सात सौ अड़तीस पोस्टें जनरल वालों के लिए, बाकी शेड्यूल कास्ट और बाकी सभी की जितनी भी कैटेगरीज हैं सबके लिए अलग अलग पोस्टों का बाइफर्केशन है। यहाँ पे दोस्तों एक चीज़ और आपको बता दूं, जहाँ पे जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है, एजुकेशन क्वालिफिकेशन टेन प्लस टू चाहिए सबके लिए। अगर आप एक्स सर्विसमैन है तो आपके लिए क्या चाहिए, टेंथ पास चाहिए। लेकिन यहाँ पे एक चीज़ और यहाँ पे मैंडेटरी क्वालिफिकेशन के नाम पे दी गई है कि आप लोगों ने, अगर आप चाहे आप एक्स सर्विसमैन हो चाहे आप नॉर्मल अप्लाई कर रहे हो, आपका या तो टेंथ या ट्वेल्थ में यहाँ पे लिखा हुआ है एक पंजाबी सब्जेक्ट होना बेहद इंपॉर्टेंट है। देखिए मैंडेटरी क्वालिफिकेशन में क्या लिखा हुआ है, apart from the above mention qualifications all candidates must have passed matriculation examination, tenth pass मतलब विद पंजाबी, पंजाबी सब्जेक्ट लेके या तो कंपलसरी या फिर इलेक्टिव सब्जेक्ट लेके उनका पास होना ज़रूरी है। यहाँ पे क्लियरली लिखा हुआ है। तो ये चीज़ अगर आप फुलफिल करते हैं तो आप इसके लिए ज़रूर से अप्लाई कर सकते हैं। जो अप्लाई करने का लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। पंद्रह तारीख से लिंक ओपन हो रहा है, तो आप अगर अप्लाई करना चाहें तो ज़रूर से अप्लाई कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगे, इन्फॉर्मेटिव लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं दोस्तों नई वीडियो में नई जॉब अपडेट के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।